अटल अमरित योजना का जल नहीं पहुंचा जनता के घर अमरित अटल योजना के नल जल का अमरित आखिर कब मिलेगा रधान मंतरी नरेदर मोदी ने मोतिहारी जिले से इस योजना का किया था सिला न्यास नेउस नाइन टाइम्स बेतिया से आशुतोस कुमार बर्नवाल की बियोरो रिपोर्ट अटल अम्रित योजना के तहत बेतिया नगर निगम छेत्र में 101.92 कड़ो रुपे की लागत से स्विकरित नलजल योजना सिला न्यास के करीब 4 वर्स बाद भी अधर में लटका हुआ है इसकी खोज खबर लेने वाला तक कोई नहीं है इस योजना का टेंडर नालंदा इंजिकॉन प्राइवेट लिमिटेड नामक की कमपनी ने ले रखा है कमपनी द्वारा इस योजना के तहत करीब 4 वर्स पूर्व नगर निगम परिसर में एक बड़ा पानी टंकी का निर्माण सुरू किया गया था जो आज तक कच्छब गती से चली रहा है सूत्रों के अनुसार इसके निर्माण में प्राकलन की अनुरूप मैटेरियल नहीं लगाने और भारी अनियमित्ता बढ़ने के कारण जब 25 दिसंबर को टंकी में पानी भरा गया तो ज़रने की तरह पानी चूने लगा बताते चले कि इस योजना के तहत नगर निगम के कुल 49 वाड़ों के 6 वाड़ क्रमसा 21, 23, 33, 24, 34 और 35 में पानी की सप्लाई की जानी है नगर निगम छित्र अंतरगत अटल अमरित योजना के तहत सहरी छित्र में नल जल योजना कहां तक सफल होगी यह अभी समय के गर्थ में है कम्पनी के सूत्रों के अनुसार इस योजना को तीन साल में चालू कर देना था पर कारे कच्छब गती से होने के कारण कई बार इसकी अवधी विस्तार करते उबे 31 दिसंबर 2020 को ही चालू कर देना था लेकिन आवी पारी टंकी को चालू करने में कितना समय लगेगा या नहीं कहा जा सकता सूत्रों के अनुसार दो कम्पनियों को पूरे बिहार के नलजल कारे का टेंडर दिया गया है जिसमें नालंदा इंजिकॉन भी सम्मिलित है दोनों कम्पनियों की कारे इतनी धीमी गती से होने के बावजूद बिहार सरकार की नजर इन सम्वेदक कम्पनियों पर नहीं है हाला कि संवेदक सूत्रों की जानकारी की अनुसार कार्य अपूर्ण होने की जानकारी नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव तक हुए और वही से अवधी विस्तार दिया गया है वहीं बुढकोवाब नगर निगम के कनिया भियंता मनीश कुमार ने बताया कि टंकी का कार्य अभी पूरा नहीं हुआ है और उसकी अभी प्रॉपर प्लास्टर और वाटर प्रूफिंग नहीं की गई है जिसके कारण पानी भने पर लीकेच कर रहा था अभी उसमें काम बाकी है हाला कि जब उनसे जलापूर्ती के सम्मन्द में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि 31 जन्वरी 2021 तक पानी के सप्लाई उन सभी वार्डों में सुरू कर दी जाएगी जहां पाइपलाइन कारे पूरा कर दिया गया है आपको बता दे कि नालंदा एंजिकॉन प्राइवेट लिमिटेड कमपनी ने बेतिया नगर निगम के 49 वार्ड में पानी सप्लाई के लिए 6 स्थानों पर पानी टंकी का नर्मान करा रही है हाला कि अभी उन सभी 6 जगों पर पानी टंकी का कारे प्रगती पर ही है कई भी या कारे पूरा नहीं किया जा सका है नगर निगम परिसर बाजार समीती के समीप बसवरिया लिबर्टी सिनेमा के समीप उत्तरवारी पोकरा के समीप वा घुसकपुर इंचे जगों पर टंकी निर्मान का कारे चल रहा है नलजल के लिए बिछाई गई पाइप लाइन के लिए इस्टहरों के सभी गली महले को और सरकों को तोड़ दिया गया है और उसकी निर्मान तक नहीं कराई गई है जबकि उपमुख्य मंत्री रेणू देवी वा जिलादिकारी कुन्दन कुमार के द्वारा कई बार सरकों की मरम्मती के लिए निर्देश जारी किया गया था परंतु वो निर्देश भी धरातल तक पहुचने में दम तोड़ दी ऐसे में सरकार की अति महत्वकांची योजना के निर्मान कारे की गती को देख कर सरकार की मैत्वकांचा पर तारांकित प्रस्न चिन्न खड़ा करता है